नमस्कार दोस्तो इश्टोर्ट सदर आपका भला करें मैं संजय आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल एश्टोर संजय में दोस्तो आज पर फिर सुपस्तित हूं आप सभी के बीच में आपकी सपनों की समस्याओं का हल ले करके तो आज हम जो विशह लेकर के आए हैं आप सभी के बीच में आज हम जिस विशह पर आपसे चर्चा करने वाले हैं वह हैं सपने में भीड देखना भीड जिसे हम इंगलिस में क्राउड करते हैं तो यदि कोई चातर या जातिका सपने में भीड का हिस्सा आया तो भीड देखते ह हैं तो बहुत चातार या जात कर नहीं पता होता है सूचते हैं कि यह सपना में कि मा आया तो इसलिए हमने बहुत सारे बीडियोऄ ऊप्लोट की हुई है ताकि आप इस भी अपनी अपनी已स्रां कंश्राइक को हम तो इसलिए हमें वीडियोस अफ्लोट की हुई है, जो भी आपको प्रबलूम्स होती है, आप हमें कमेंट करके, या तो हमारी वीडियोस को देख करके, आपको अपनी समस्याओं का हल मिल जाएगा, तो दोस्तो, आज का जो हमारा विशे है, सपने में भीड देखते हैं, तो तो सपन में आपको साइक्लोज के लिए यानि कि मनों इग्यानिक रुप्स के उसके बाद में आपको आश्टरोज के लिए भविश रुप्स से आपको इसकी मेनिंग बताऊगा तो साइक्लोज के लिए अगर देखें तो भीड में फसे हुए देखना या तो भीड देखना तो बीड से ना निकल पाना यह सपना जो होता है सभी सपने इंडिकेट करते हैं कि आप किसी ना किसी प्राउबलम में हैं या किसी आप पर कठिनाई में पढ़ने वाले हैं तभी आपको ऐसे सपने बार बार आते हैं यदि कोई जातक सपने में खुद को फसे हुए देखते हैं तो यह सपना जो होता है बताता है कि आप यह तक आप अपनी वास्तवी जिंदिगी से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं अब वहीं बात करते हैं आप निकलने कोशिश कर रहे हैं निकलने पा रहे हैं तो यह सपना जो होता है आने वाले किसी परिशानी किसी मुसिबत की उदिशारा करता है तो यहां पर हमें बच कर रहना चाहिए यह सपने में कोई चातक देखता है कि कोई बीड है बहुत सारी बीड है उसमें सवर निकलने में कामयाब हो जाता है तो यह सपना जो होता है उसके आने वाले अच्छे समय की योदिशारा करता है सपना बताता है कि उस चातक को अपने आने वाले समय जो भी कठनाई होगी उसमें वह निकलने में साठषाब, साठषाब मत्तब जो भी हैं आप कामयाब हो सकते हैं और अपनी प्रॉब्लमस को आप्तों स्वालव करने में सच्छम हैं तो दोस्तों यति आसी आनकारी उमेर करता हूं आसी चेवा प्री दोस्तो